हेलो फ्रेंट्स वेलकम दो चैनल एक्सिलस ट्कनोलोजी मैंने मिस्परमविर तो फर्स फॉल थैंक यू वेरी मच्छ जो आप हमारी लास्ट वीडिस को इतना लाइक कर रहे हैं और आज हम आपके लिए यू वीडियो ले के आ रहे हैं उसमें है सिंपल कि android के लिए जावा क् स्टैपिंग उन्ट देवेल्पेंट आफ एंड्रोइड तो बेसिकली आप में से कई यों को यह पता भी होगा और जिनको नहीं भी पता तो android के जो आप करते हो वहां पर जो हमारे पास एक पेज जिसको हम एक्टिविटी कहते हैं android language के अंदर वह उसको हम एक में लिखा जाता है तो अगर आप android development सीखना जाते हैं उससे पहले कुछ android के core topics हैं जो आपको आने चाहिए वह बेसिकली क्यों आने चाहिए कुछ लोग क्या करते हैं कि सीधा android development पर स्विच कर लेते हैं without even learning the basics of Java वह यह वह इक्वल होता है कि आप scuba diving कर रहे हो without even learning how to swim so पहले swimming करना सीख लें बाद में हम diving में चले जाएंगे ठीक है so पहले हम ABC सीख लें फिर हम hollywood में चले जाएंगे इंग्लिश के हैठी करने ठीक है so सबसे पहले जो core Java हम basically कहने थे JSE Java Standard Edition वह उसलिए आपने सुना होगा कि android से पहले core Java कर लेते हैं but हमने पूरी core Java नहीं करन exception handling जावा IO जिसको mostly file handling कहने थे collections framework ठीक है string handling यह कुछ topics है जो हमें android development से पहले हमें Java में सीख लेने चाहिए आप और Java में से GUI पार्ट निकाल दीजिए graphical user interface जो basically हम swing के साथ करते हैं इवेंट handling यह पार्ट आप उसमें से निकाल दीजिए उसके इलावा जो भी core के topics बचते हैं वो सब हमें android के लिए जरूरी होते हैं अब कुछ लोग कह लेते हैं कि हम सीधा android में switch कर लेते हैं वहां पर भी हमें यह सब parts हम सीखी लेंगे जो coding हम करेंगे तो बट आप अगर जाकर कोई online tutorials देखें जागर आप किसी videos को भी follow करें तो वहां पर क्या किया जाता है कि आपक वो सिरफ एक particular example android की explain कर दी जाती है वहां पर यह नहीं बताया जाएगा कि यह method को ऐसे क्यों call किया जा रहा है यह class कहां से derive हो रही है interface यह कौन सा user abstract class क्यों use की गई है वो कोई नहीं बताएगा क्योंकि यह ही माना जाता है कि आपने पहले Java करी हुए आप सिधा आप android की example कर अब ठीक है आपने वो example कर ली देख भी ली रन भी करा ली लेकिन अगर आप उसकी working ही नहीं समझ जाई फिर वो example करने का कोई फाइदा नहीं हुआ सो हम पहले basic समझ ले के उपस में classes क्या होती है objects क्या होते है interfaces क्यों use किया जाते है अब stack class क्या होती है inheritance क्या चीज होती है inheritance कैसे होती है और सबसे जो काफी important topic होता है collections framework collections काफी जादा use होतें android development के अंदर जो हम core Java के अंदर रहते हैं ठीक है तो यह कुछ topics है जो हम android development से पहले सीखने जाए क्योंकि अगर हम सीधा android development करेंगे तो वहां पर जो उस development की android part की जो complexity है और उसकी जो working है वो हम समझ नहीं पाएंगे अगर हमने जावा के topics already समझ लिये होंगे तो जो android की backend coding है जो हम जावा में करते हैं वो हमारे लिए easy रहेगी और जावा ही क्यों करनी चाहिए हम android के लिए वैस्तों और वी एक दो languages हैं जो हम कर सकते हैं अब जावा सबस जावा से easiest language है और most popular language है आप नेट पर सर्च करें पिछले दो-तिन सालों से जावा टॉप पर चल रही है फर्स नमबर बन लेंगवज चल रही है most popular language ठीक है तो आप Java जब सीखेंगे तो काफी easy रहती है Java का जो syntax है और जो उसके आप कहलो के working है या code जो लिखा जाता है वो समझ आ गया होगा कि Android development के लिए आपको कौन-कौन से और जावा के topics पता होने चाहिए plus main point कि क्यों पता होने चाहिए ताकि आप Android development आपके लिए easy रहे ठीक है तो अगर आपको फिर भी इन topics के बारे में कोई doubt है या आप कुछ और समझना चाहते हैं तो आप please हमें mail कर सकते है या आप हमें comment section में भी बता सकते हैं ठीक है तो या फिर आप हमें call भी कर सकते हैं हमारा number इस वीडियो के description में दिया हुआ है तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है और इससे आपको कुछ सीखने को मिला है तो आप इस वीडियो को like करें comment करें और share करें और जिनो thank you very much friends have fun with coding